बोकारो जीला के चंदन ख्यारी अंचल सियाल जोरी के टोला में फुचुटी, चीडा बारी, तैस कुली के ग्रामिन को आजादी से अब तक संपर्क पत्न नहीं होने से काफी कटनाईयों का सामना करना पड़ रहा था क्यूंकि कच्चा कुली और फुचुटी के बीच में तलाओ और रहियती जमीन पड़ता था जिसकी वज़ा से रोड नहीं बन पा रहा था लेकिन रहियत और ग्रामिन के सूजबूच से इसका समधान निकाल लिया गया और आज वेदानता कंपनी के CSR विभाक की ओर से रोड मिर्मान का कारे किया गया वर्सों के समय तीनो टोला के मरीजों को तीन सो मीटर की दूरी खटिया में पार करने के बाद समपर्क पत मिलता था लेकिन आज समधान हो गया मुख्या परतिनी दी नेमचान महतो ने कहा कि 12 साल बाद इलेक्ट्रो स्टील जाने के बाद वेदानता कंपनी ने जन हिप में कारे किया इसके लिए कंपनी का जितना भी सराना की जाए वो कम है क्योंकि 30 अप्रील 2019 को सुनीता कुमारी को बजरपात लगने से खटिया के प बेदन आया था और मुख्या ने भी दिया था और जनीत को देखते हुए CSR के माध्यम से तलाओं के में तलाओं के मेंड में पत्थ का निर्मान किया गया जिससे अब जनता काफी खुश है निउजलेंस के लिए लोकारों से बरिजभूशन दीवेदी की रिपोर्ट बहुत बाद अप्लिकेशन आया था कि इस रोट को बनना चाहिए बहुत दिनों से यहां लोग आवाजन कर पाद रहे थे अब इस रोट को बनना चाहिए तो CSR के तहसे यह रोट को बनाए गया आने से ही हुआ है आज बारासल बाद कॉलेट इलेक्ट्रो इस्ट्रिल कंपनी थी लेकिन उसके दुआरा CSR का वैसा कोई काज नहीं किया गया था जनित में लेकिन बेजानता कंपनी आने के बाद से अश्टोला के लोग आजादी के इतनों दिन बाद तक संपर्ख पत नहीं रहने के कारण इन लोग को कोई मरीज अगर बाहर ले जाना पड़ता था तो खटिया में लाद कर ले जाना पड़ता था जैसे पिछले दिनों 34-2019 को सुनिता कुमारी का पजरपात से आयल हुई थ जिसको खटिया में लाद कर एक किलोमेटर लाया गया उसके बाद 108 एंबुलेंस से उसको बोकारो सदर अश्कतल पोचा आ गया तो इस तरह से कमपनी का ये काम जो है बहुत ही सरानिय काम है और हम जितना अबतारिप करें वो कम होगा और आगे भी इस तरह का आसा रोमी धं अब घर बैठा ओडर करें सिर्फ एक कॉल पर फ्री हॉम डिलिवरी के लिए हमें कॉल करना ना भूलें 809-220-1666 न्यूज लेंस में खबर की सूचना देने के लिए संपर्क करें और वीडियो वाट्स अप करें हमारा संपर्क नंबर है